कॉंगरिस्ट के वरिष्ट नेता एवं हमीरपूर संसलिये चुनावक्षेतर से कॉंगरिस परत्याशी रामलाग ठाकूर ने बिलासपूर में जनसभाओं को संबोधित करते हुए कहा कि जब वे राजनीती में आए हैं उन्होंने लगन और परिश्रम से जनसेवा की है। उन्होंने अपने जीवन में कभी भी थाइलेंड सिंगापूर आदी देशों की यातरा करने की अपेक्षा जनसेवा को ही उचित समझाए। दिखावे के लिए वे किरकट नहीं खेलते हैं और अगर जनता उन्हें संसलिये चुनावक्षेतर को वे अपना घर मानकर जनसेव करेंगे। उन्हें के साथ जनता की सेवा की है। उन्हें कभी थाइलेंड सिंगापूर आदी देशों का यातरा करने की अपेक्षा जनसेवा को ही उचित समझा है और दिखावे के लिए कभी किरकट नहीं खेला। अगर जनता ने उन्हें सांसद बनने का अवसर परदान किया तो हमी एपूर संसदिये चुनाव खेतर को वोई अपना घर मानकर जन सेवा करेंगे। उन्हें हमेशा आम जनता के साथ जन कल्यानवा उनके उत्थान के प्रती समय वेतीत करने की बाद कही। उन्हें कहा कि सभी एक जूट हो जाएं तथा कॉंगरिस को मजबूत करने के लिए द सरकार शे प्रशन किया कि अब विस्तापितों को उनका हक देने में देरी क्यों हो रही है। रामलाल ठाकुर ने कहा कि वे पुरानी पेंचन स्कीम को दोबारा बाहल करवाएंगे। नियाय योजनक के तहत 6,000 रुपे महीने महिला के खाते में आएंगे। साथ ही रिक्त प आप आने वाले की सूरत में गिर्फतारी का ना होना, स्वास्तेवा शिक्षा के बजट को दुगना कर रहा, मन्रेगा के तहत 1,500 दिन का रोजगार देना, भूमी अधिगरहन कानून के तहत किसानों को चार गुना मुआफजा देना आदी योजनाएं कॉंगरिस के घोशन तर्फियन के तो छाने वाले के सवस्क्या ओए काम चींखा है श्रू से लेके दमांच लुको मालों है कि हमें कॉली में सटेते हैं, हमने अपना राजिंतीग सफत जो हर वह बड़े वच्छिन सख्या है Ah अब्लाइब में सिर्पत है झाल झाल